नमस्कार दोस्तों, Kathasanchaychannel पर आप सभी का स्वागत है। इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक हैं। मेरी लिखी हुई और नई कहानियां रोज पढ़ने और सुनने के लिए Kathasanchaychannel को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। कोमल भरे मन से नहा धोकर तैयार हो रही थी। आज उसके मन में भयंकर उथल पुथल मची हुई थी। आज अगर राजीव का साथ ना होता तो वह कब का टूटकर बिखर गई होती, लेकिन राजीव के कारण ही आज वो इस मुश्किल परिस्थिति में खड़ी थी। कोमल जैसे ही तैयार होकर कमरे से बाहर निकली, वैसे ही उसके पिता रामपाल जी ने घर में प्रवेश किया। पापा को अचानक से देखकर वो चौंक गई, क्योंकि उसके पापा तो बीस दिनों के लिए बिजनेस के सिलसिले में बाहर गए थे, फिर दो दिनों में ही वापस कैसे आ गए? कोमल को देखते ही उसके पिता कहने लगे कि बेटा, जिस क्लाइंट से मिलना था उसके घर पर किसी की मृत्यु हो गई तो मीटिंग कैंसिल हो गई, इसलिए मैं घर वापस लौट आया। कोमल ने बनावटी मुस्कान के साथ कहा, हाँ पापा, आप हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आपके लिए चाय नाश्ता लेकर आती हूँ। कोमल रसोई में घुस गई। उसके दिल की धड़कनें तेज हो गई थी कि अब क्या होगा। अभी कोमल नाश्ता बना ही रही थी कि तभी उसे उबकाई आने लगी। वह भागकर बाथरूम में गई और उल्टियां करने लगी। रामपाल जी पिछले कुछ दिनों से महसूस कर रहे थे कि उनकी बेटी खोई खोई सी रहती है और उसके चेहरे की रंगत भी उड़ चुकी थी। उन्हें पहले से ही कुछ संदेह हो गया था कि कोमल कुछ छिपा रही है, तभी तो वो बीस दिनों की बात झूठ बोलकर दो दिनों में ही अचानक से आकर देखना चाहते थे कि आखिर उनकी बेटी की जिंदगी में चल क्या रहा है। आज बेटी की ऐसी हालत देखकर उनका शक यकीन में बदलने लगा था। वह कोमल के बाथरूम से बाहर निकलते ही उसके सामने जाकर खड़े हो गए और कड़क स्वर में बोले, कोमल, क्या हुआ है तुम्हें? कोमल सकपका गई और कहने लगी, कुछ भी तो नहीं पापा, मुझे कुछ नहीं हुआ है। कोमल के पिता ने बेटी का हाथ उठाकर अपने सिर पर रखते हुए कहा कि तुझे मेरी कसम है, सच सच बता क्या बात है, मैंने भी दुनिया देखी है, ये मेरे पीठ के पीछे तुम क्या गुल खिला रही थी? कोमल के पास कोई जवाब नहीं था। वो थर थर कांपने लगी और उसने नजरें झुका ली। कोमल की मां की मृत्यु उसके बचपन में ही हो गई थी। उसके पिता ने अकेले ही उसकी परवरिश की थी। पिछले कुछ सालों से उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर नया बिजनेस शुरू किया था और तब से बिजनेस के सिलसिले में रामपाल जी को अक्सर शहर से बाहर जाना पड़ता था। पीछे से उन्हें अपनी बेटी की चिंता सताती रहती थी। कोमल ने कुछ दिनों पहले ही रामपाल जी को बताया था कि वो अपने साथ कॉलेज में पढ़ने वाले राजीव से प्यार करती है।
रामपाल जी ने तो सख्ती से मना कर दिया था कि वह राजीव से उसकी शादी कभी नहीं होने देंगे, क्योंकि वह दूसरी जाति का है। लेकिन कोमल के रंग ढंग देखकर उन्हें लग रहा था कि कोमल के कदम बहक चुके हैं। कोमल अपने पापा से बहुत प्यार करती थी। वह जानती थी कि माँ के चले जाने के बाद पिता ने बहुत त्याग करके प्यार से उसकी परवरिश की है। वो अपने पापा का दिल नहीं दुखाना चाहती थी, लेकिन जिस परिस्थिति में वो फंस गई थी उसमें उसके पिता को केवल दुख ही दुख मिलने वाले थे। उसने तो सोचा था कि पापा बाहर गए हैं तो बीस दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन अब अचानक से जब पापा सामने आ गए थे तो ना तो वो सच बोल पा रही थी ना झूठ बोल पा रही थी। आखिर बार बार पिता द्वारा कसम दिए जाने के बाद उसकी रुलाई छूट गई और वो रोते हुए कहने लगी कि हाँ पापा, मैं गर्भवती हूँ। यह सुनते ही रामपाल जी गुस्से से कहने लगे कि नालायक कहीं की, मैं वहां दिन रात तेरे लिए काम करता रहता हूँ और तू मेरे पीठ पीछे यह सब गुल खिला रही थी। अब कोमल के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकल रहा था और बस उसकी आंखों से झरझर आंसू बहे जा रहे थे। बेटी की बात सुनकर रामपाल जी के पैर का खून सिर पर पहुंच गया। उन्हें यकीन ही नहीं हुआ कि इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई। वो पसीने पसीने हो उठे। बिन मां की बेटी के चरित्र पर लांछन लगने के साथ ही अब उनकी तरफ भी कुछ उंगलियां उठने वाली थी कि उनकी परवरिश में कमी रह गई। वह अपना सिर पकड़कर भूमि पर बैठ गए। उनकी पथराई आंखें देखकर कोमल डर गई और सहमते हुए पिता के पास बैठकर उनके कंधे को झकझोरती हुई बोली, पापा क्या हुआ आपको? आप कुछ तो बोलिए। रामपाल जी ने भरे गले से हताश स्वर में कहा, सब कुछ तो तुमने बर्बाद कर दिया, अब बोलने के लिए बचा भी क्या है? मैंने साफ साफ तुमसे कह दिया था कि राजीव से तुम्हारी शादी नहीं हो सकती है, फिर भी तुमने मेरी बातों को नजरअंदाज करके मेरे संस्कारों की धज्जियां उड़ाकर ऐसा काम कर लिया। अब बताओ, मैं तुम्हारी इस घटिया हरकत के बाद समाज में किसी को मुंह दिखाने के लायक रह पाऊंगा क्या? सभी लोग तो मुझ पर ही उंगली उठाएंगे कि मेरी परवरिश में ही कमी रह गई। इतना कहकर वह फूट फूट कर रोने लगे। पिता का रुदन देखकर कोमल का दिल तड़प उठा। वो सिसकते हुए बोली, पापा आप मुझे गलत समझ रहे हैं, राजीव ने तो आज तक मुझे छुआ तक नहीं है। रामपाल जी हैरत भरी नजरों से बेटी की ओर देखते हुए पूछने लगे, तो फिर यह सब हुआ कैसे? कोमल ने दुखी स्वर में कहा, पापा मैं आपको कैसे बताऊं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। रामपाल जी के माथे पर परेशानी की लकीरें बढ़ने लगी और उन्होंने बेटी का हाथ थामते हुए कहा, तुम इतना डरी हुई क्यों लग रही हो? आखिर सच्चाई क्या है? मुझे खुलकर बताओ बेटा। मैंने बचपन से तुम्हारी परवरिश की है, आखिर ऐसी कौन सी बात है जो तुम्हारे चेहरे पर इतनी घबराहट आ रही है?
कोमल ने नजरें झुकाते हुए कहा, पापा वो आपके बिजनेस पार्टनर खन्ना अंकल है ना, एक दिन वो आपकी गैर मौजूदगी में घर आए। मैं उन्हें भीतर नहीं बुलाना चाहती थी, लेकिन वो मेरे मना करने के बावजूद हॉल में आकर बैठ गए। शुरुआत से ही उनकी नज़र मुझे कुछ ठीक नहीं लगती थी। उस दिन वो घर आए तो उन्होंने कहा कि उन्हें प्यास लगी है और मैं उनके लिए जूस लेकर आऊं। मैंने उन्हें एक गिलास जूस लाकर दिया तो वो कहने लगे कि मैं अकेले कैसे लूंगा, तुम अपने लिए भी जूस लेकर आओ। तो लिहाजवश मैं भी अपने लिए जूस लेकर आई। उसके बाद हम दोनों साथ बैठकर जूस पीने लगे। तभी उन्होंने कहा कि उनका मोबाइल उनकी गाड़ी में रह गया है। उन्होंने मुझे मोबाइल लाने के लिए बाहर भेज दिया। फिर पता नहीं उन्होंने मेरे जूस के गिलास में क्या मिलाया। जब वापस आकर मैंने जूस पिया उसके बाद मुझे चक्कर आने लगे और जब कुछ घंटों के बाद मेरी आंख खुली तो सब कुछ बर्बाद हो चुका था। अंकल ने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने उनके खिलाफ मुंह खोलने की कोशिश की तो वह आपको गबन के आरोप में जेल भिजवा देंगे। पापा, मैं आप पर आंच नहीं आने देना चाहती थी, इसलिए मैंने आपको कुछ नहीं बताया। उस दिन के बाद से मुझे अपने आप से ही नफरत हो गई थी। मैं तो जिंदा भी नहीं रहना चाहती थी, लेकिन अगर मैं ऐसा कदम उठा लेती तो फिर आपकी इज्जत पर आंच आ जाती, आपकी परवरिश पर सवाल उठाए जाते। मैं भीतर ही भीतर बहुत घुट रही थी और मैंने अपने दिल का दर्द राजीव को बताया। राजीव तो खन्ना अंकल के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट करने की बात करने लगा, लेकिन आपका ख्याल आते ही मैंने उसे रोक लिया। जानते हैं पापा, इतना सब होने के बाद भी वो पगला कहता है कि वह मेरा साथ देगा, मुझसे शादी करेगा। वह तो आपको पता चल गया, नहीं तो हम डॉक्टर से मिल आए थे, आपको पता भी नहीं चलता और राजीव सब कुछ संभाल लेता। इतना कहकर वह फूट फूट कर रोने लगी। रामपाल जी आज खुद को बहुत हारा हुआ महसूस कर रहे थे, क्योंकि उनकी बिटिया अपने मन में इतना सारा दर्द लेकर अकेले जी रही थी और वह उसके दर्द को कभी समझ ही नहीं पाए। उनका गला भर आया और वो कहने लगे कि बेटा मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें और राजीव को गलत समझा, लेकिन उस खन्ना को तो मैं छोड़ूंगा नहीं। कहते हुए रामपाल जी की आंखों में खून उतर आया। पापा की बात सुनकर कोमल कांप उठी और कहने लगी, नहीं पापा, वो बहुत पहुंचा हुआ इंसान है, अगर वो आपको कुछ नुकसान पहुंचा देगा तो क्या होगा, और इस बात के बाहर आते ही लोग हजार तरह की बातें बनाएंगे। मैं आपको शर्मिंदा होते हुए नहीं देख सकती। जो जैसा चल रहा है चलने दीजिए, मुझे उस इंसान को सजा नहीं दिलवानी। आप मुझे गलत नहीं समझ रहे हैं ना, बस मेरे लिए इतना ही काफी है। तभी राजीव भी घर पर आ गया। रामपाल जी को इस वक्त घर पर देखकर वो चौंक गया। आज राजीव कोमल को लेकर डॉक्टर के पास जाने वाला था, इसलिए घर आया था, लेकिन रामपाल जी को देखकर वह उल्टे पैर वापस लौटने लगा। मगर तब तक रामपाल जी ने उसे देख लिया था। उन्होंने कड़क स्वर में कहा, राजीव यहाँ आओ। राजीव चुपचाप उनके सामने आकर सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तो रामपाल जी ने भरे गले से कहा, बेटा, मुझे सब कुछ पता चल गया है। तुम इतनी मुश्किल घड़ी में मेरी बेटी का साथ निभा रहे थे। तुमसे अच्छा जीवन साथी मेरी बेटी को और कोई मिल ही नहीं सकता है। लेकिन इससे पहले कि मेरी बेटी नई जिंदगी की शुरुआत करे, मुझे उसके अपराधी को सजा दिलवानी है। राजीव ये सुनकर आश्चर्यचकित हो उठा और कहने लगा, अंकल मैं आपके साथ हूँ। मैं भी यही चाहता हूँ कि उस खन्ना को सजा मिले। रामपाल जी गुस्से से बोले कि उस खन्ना ने मेरी मासूम बेटी को डरा धमकाकर उसके साथ बहुत गलत किया है। हम अभी पुलिस के पास जाएंगे। उसके बाद रामपाल जी राजीव और कोमल के साथ पुलिस के पास पहुंचे। सारी बातें जानने के बाद पुलिस ने तुरंत ही खन्ना को गिरफ्तार कर लिया। जरा सी हिम्मत से काम लेने से अपराधी को उसके किए हुए कर्मों की सजा मिल गई थी और कोमल उस दुर्घटना की निशानी को खुद से अलग करके धीरे धीरे सामान्य होने की कोशिश कर रही थी। लोगों को जब यह सारी बातें पता चली तो लोगों ने बहुत सारी बातें बनाई, कोमल के चरित्र पर उंगलियां उठाई, लेकिन कोमल को अब इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि उसके पिता और राजीव उसके साथ थे। राजीव के घर वालों ने भी खुले दिल से कोमल को अपनाया और दो सालों के बाद पढ़ाई पूरी होते ही कोमल और राजीव की शादी हो गई। कोमल समझ गई थी कि चुप रहकर अन्याय सहन करने वालों के साथ हमेशा गलत ही होता रहता है, इसलिए चुप्पी को तोड़कर गलत के खिलाफ आवाज जरूर उठाना चाहिए। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।